नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। तो इस वीडियो में अपन बात करेंगे मेरे फाइव मंथ्स के हेयर ग्रोथ का। तो आप ये देख सकते हैं मैंने धूप में वीडियो बनाया है और इस तरीके की मेरी हेयर ग्रोथ हो गई है। तो आज के पहले जस्ट मैंने एक बार हेयर को ट्रिम किया था, तो ये ट्रिम के बाद अभी इतनी ग्रोथ हो गई है। साइड और पीछे से काफ़ी ग्रोथ हो गई थी। और हेयर कट के बाद बालों की लेंथ और क्या बोलते हैं डायरेक्शन आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का है। और सफ़ेद बाल काफ़ी मतलब मैले टाइप के लगते थे, तो मैंने अपने बालों में मेहंदी लगा ली है। मैं सोच रहा था कि बालों को थोड़ा और लंबा रहने दूं, बट आप इन फ़ोटोज़ में देखेंगे कि बाल जो हैं वो काफ़ी अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे थे, इसीलिए उनको ट्रिम कराना ज़रूरी था। ये भी आप देखेंगे कि ऐसे साइड से बाल अपने आप मुड़ रहे थे, तो इसीलिए ट्रिम कराना थोड़ा ज़रूरी था, जिससे थोड़ा प्रॉपर डायरेक्शन मिल सके और जो कंघी करें जब बालों में तो उनका प्रॉपर अच्छे से दिख सके। ये आप crown एरिया देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं भरा है क्योंकि crown एरिया रह गया था। और ये लेफ्ट साइड की हेयर ग्रोथ है। आप देख सकते हैं कि एक यहाँ पे छोटा सा बॉयल हुआ है, लेकिन वो ट्रांसप्लांट का साइड इफेक्ट ऐसा होता है कि ऐसे बॉयल होते ही हैं। और ये देख सकते हैं आप मेरा लेफ्ट हैंड साइड का ऐसा हेयर ग्रोथ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत परफेक्ट हेयर लाइन नहीं आई है, लेकिन फिर भी थोड़े बाल आ गए हैं। इस तरीके से कंघी करते हैं तो ठीक दिखता है। और सफ़ेद बाल ऐसा होता है कि आप ये देख रहे होंगे कि ऐसी इमेज है सफ़ेद बाल की, तो सफ़ेद बाल से और ज़्यादा बाल पतले लगते हैं क्योंकि वो एकदम स्किन के कलर में ब्लेंड हो जाता है। तो जब स्किन के कलर में बाल ब्लेंड होता है तो ऐसा लगता है कि बाल और कम है। तो जो मैंने कलर किया है, मैं आगे फ़ोटोज़ में आपको डिटेल में दिखाऊँगा, उससे काफ़ी मेरे बालों में वॉल्यूम दिखता है और काफ़ी घने भी दिखते हैं बाल। तो ये जब मैं हेयर कट के जस्ट पहले मैंने ये वीडियो शूट किया है, तो आप देख सकते हैं कि ये है मेरा पाँच महीने का हेयर ग्रोथ। बस सामने से बाल नहीं काटे थे, ये आप लेफ्ट हैंड साइड का देखेंगे ऐसे मुड़ जा रहे थे बाल, इसीलिए ट्रिम कराना ज़रूरी था। बस साइड से मैंने ट्रिम किए थे बाल और सामने से नहीं काटे थे। तो अभी सामने से भी मैंने थोड़ा शेप दिया है बालों को, हेयर बार्बर से प्रॉपर ट्रिमिंग कराई है। जो पहले मैंने ट्रिम करा था वो खुद ही करा था। तो ये देखिए आप, ये है ऐसा बालों का हेयर ग्रोथ और ये है डोनर एरिया कंडीशन। आप देख सकते हैं अभी भी काफ़ी घना है और काफ़ी भर चुका है। इस साइड से भी आपको दिखा देता हूँ कि ऐसा है डोनर एरिया। और बाल मेरे काफ़ी खिचड़ी टाइप के हैं और ऐसा कोई गैप नहीं दिख रहा है। जो शॉकलस हुआ था, जो मैं आपको बोल रहा था कि कुछ जगह ओवर एक्सट्रैक्शन हो गया था, वो स्पॉट वैसा ही है, ब्लैंक है, वो उतना नोटिसेबल नहीं है, इसीलिए मैंने उसको वीडियो में कवर नहीं किया है। और ये है फ्रंट पोर्शन, ऐसे बाल दिखते हैं। और थोड़ा मेरे बाल बढ़ते हैं तो अपने आप घुंघराले हो जाते हैं, तो इसीलिए ऐसे कर्व होते हैं और ये ब्लैक ब्लैंक स्पॉट दिखता है। तो आप देख सकते हैं कि ट्रिम के बिफोर एंड आफ्टर कैसा फ़ोटो है। तो यहाँ पर थोड़ा बाल को डायरेक्शन देने में आसानी होती है अगर आप ट्रिम करवा लेते हो बालों को। और आप बहुत सारे सप्लीमेंट्स और मिनॉक्सिडिल लगाते हो तो बालों की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा जल्दी होती है। तो इस कारण से ट्रिम कराना काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि उसी उसके बाद ही आप प्रॉपर शेप दे सकते हो बालों को। आपको मैं अपना टॉप पोर्शन भी दिखा देता हूँ कि ट्रिम के बाद जब कंघी करने पर जो crown एरिया थोड़ा खाली दिखता है वो काफ़ी कवर हो जाता है। आप इस फोटो में देखेंगे crown एरिया ऐसा दिख रहा था गीले बालों को भी मैंने आपको फ़ोटो दे के दिखाया है ताकि आपको दिख जाए कि बालों का ग्रोथ कैसा है, कवरेज कैसा है। तो ये आप देख सकते हैं crown एरिया में काफ़ी महीन बाल हैं, बट वो काफ़ी पतले हैं इसीलिए दिखता नहीं है। और ये गीले बालों में मैंने फ़ोटो ली है, इससे आपको लगेगा, समझ में आ जाएगा कि ग्रोथ कैसी है। यहाँ पे ऐसा कुछ छुपाने का काम नहीं है, ना ही मैं कोई ट्रांसप्लांट का बिजनेस कर रहा हूँ कि लोगों को प्रोवोक करूँ कि आप ट्रांसप्लांट करवा लो। जो रिज़ल्ट है मैं ऑनेस्टली आपको दिखा रहा हूँ। और ट्रांसप्लांट के समय कैसा था और ट्रांसप्लांट के बाद अभी कैसा है वो भी मैंने आपको कंडीशन इस फोटो में दिखाई है कि कैसे बाल भर गए हैं। और ये गीले बालों में भी मैंने आपको दिखाया ताकि आपको समझ में आ जाए कि कैसी ग्रोथ है। कुछ लोग फ्रेम काट देते हैं, अपना crown एरिया जो बॉल्ड है वो छुपाते हैं और अच्छा रिजल्ट बनाने की कोशिश करते हैं। तो वैसा मैं नहीं कर रहा हूँ, जो रिज़ल्ट है मैं ऑनेस्टली दिखा रहा हूँ। और ये साइड का पोर्शन है, यहाँ पर भी आ, मैं आपको कंपेरेटिव रिजल्ट दिखाऊँगा। ये आगे वाली स्लाइड्स में आप देख सकते हैं जो फ्रंट हेयर लाइन है वो कैसा ट्रांसप्लांट हुआ था और कैसा रिजल्ट आया है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी जितना कवरेज चाहिए होता है कि आप बॉल्ड नहीं हो टोटल, वो दिखाने के लिए आ, उतना कवरेज है। और ये देख सकते हैं आप कि यहाँ पर भी ठीक ठाक ग्रोथ आ गई है मेरी ट्रांसप्लांटेड एरिया की। ये डोनर एरिया, आप डोनर एरिया देख सकते हैं पूरी तरीके से कवर्ड हो गया और अभी भी काफ़ी डेंस है मेरा डोनर एरिया। अभी भी कम से कम चार से पाँच हज़ार ग्राफ्ट अगर ज़रूरत पड़ेगी तो निकाल सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं ऐसा कंघी जब प्रॉपर शैम्पू करने पर कंघी करते हैं तो ऐसा बाल दिखता है। तो बालों का वॉल्यूम तो डेफिनेटली बढ़ा है, हाँ ऐसा कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट ग्राफ जो है वो ग्रो नहीं हुए। तो कुछ जगह ढाई हज़ार ग्राफ्ट में इतना अच्छा रिजल्ट आया है कि उनके एकदम ही घने बाल हो गए जैसे कि जवानी में है, वैसा मेरा रिजल्ट नहीं आया। ड्राई ढाई हज़ार ग्राफ्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और मेरा रिजल्ट बहुत अच्छा आना चाहिए था, बट किस कारण से थोड़ा कम आया है वो मैं अगले वीडियो में कवर करूँगा। और ये सफ़ेद बालों के कारण थोड़ा वॉल्यूम कम दिखता था तो मैंने मेहंदी लगाई है बालों में, उसके रिगार्डिंग भी वीडियो मैं अगली बार डालूंगा। तो आप देख सकते हैं कलर एक बार कलर करने पर बालों का रिजल्ट ऐसा हो गया है। क्योंकि मेरे बाल पूरे वाइट नहीं है और ना पूरे ब्लैक हैं, थोड़ा खिचड़ी टाइप के हैं, इसीलिए मैं मेहंदी लगा रहा हूँ। मैं केमिकल कलर बिल्कुल भी नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि जब मेरे पहली बार बाल झड़े थे केमिकल कलर के कारण ही झड़े थे, तो मैं मेहंदी लगाऊँगा और सिर्फ नेचुरल तरीके से मैं Hair Transplant की ग्रोथ चाहता हूँ। मैं लॉन्ग टर्म मेडिसिन लेने, लॉन्ग टर्म मिनॉक्सिडिल लगाने के बिल्कुल भी फेवर में नहीं हूँ। जैसे कि हेयर ट्रांसप्लांट बकवास कौन से दूसरे दूसरे चैनल हैं वो मिनॉक्सिडिल लगा लगा के अपने बाल मेंटेन ज़रूर कर रहे हैं, बट ये बहुत घातक होता है। मैं लॉन्ग टर्म मेडिकेशन के तो बिल्कुल भी फेवर में नहीं हूँ। जितना भी डिटेल्स है, ये पाँच महीने का वीडियो है। मैं एक्चुअली मैं एक महीना लेट हो गया हूँ वीडियो बनाने में। छः महीने का वीडियो जस्ट दो से तीन दिन के अंदर मैं डाल दूंगा, तो जिससे स्टेप बाय स्टेप अपनी सारी प्रोग्रेस कवर होती रहे। और कितने ग्राफ्ट्स लगे हैं, कितना रिजल्ट आया है, कितना अभी करंट का छः महीने का ग्रोथ है, वो सारा मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। वो थोड़ा डिटेल्ड वीडियो रहेगा प्रॉपर पिक्चर कंपेरिजन के साथ। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जैसा भी आपको वीडियो लगा है प्लीज़ फीडबैक कमेंट्स में दीजिए। Thanks for watching.